अस्सलाम वालेकुम, welcome to my YouTube channel. उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए dark circles की एक रेमेडी लेके आई हूँ। dark circles क्यों होते हैं और हम कैसे इसको घर पे ही ख़त्म कर सकते हैं, अगर आप जानना चाहते हैं तो मेरी इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। dark circles एक ऐसी प्रॉब्लम है, अगर हमें हो जाए तो हम बहुत थके थके लगते हैं, बिल्कुल फ्रेश नहीं लगते। इसकी वजह से हमारी लुक बिल्कुल अच्छी नहीं आती क्योंकि एरिया हमारा बहुत ब्लैक लगता है और थकी थकी आंखें लगती हैं। dark circles क्यों होते हैं? dark circles होने की वजह थकावट भी है। अगर हम बहुत थके हों इसकी वजह से भी dark circles हो जाते हैं। अगर हमारे जो है वो स्ट्रेस हो बहुत ज़्यादा, उसकी वजह से भी dark circles हो जाते हैं। dark circles होने की बहुत सी वजह है, हमारी नींद का पूरा ना होना, हमारा स्क्रीन टाइम यानी कि हम फ़ोन बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। अगर हम टीवी देखते हैं बहुत पास से और फ़ोन का यूज़ बहुत ज़्यादा है तो उसकी वजह से भी dark circles हो जाते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपके dark circles बिल्कुल ख़त्म हो जाएं तो इस वीडियो में मैं आपके लिए घर पे ही कुछ रेमेडीज़ लाई हूँ जो आप करके अपने dark circles को ख़त्म कर सकते हैं। तो चलते हैं रेमेडीज़ की तरफ। सबसे पहले तो vitamin E का कैप्सूल लेके, जैसे ये है vitamin E का कैप्सूल मेरे पास, इसको आप लेके इजीली आपको मिल जाता है किसी भी कॉस्मेटिक शॉप से। इसको आपने लेकर पिन से इसके अंदर होल करना है इस तरह से। इसके बाद आपने इसको अपने हाथ पे निकाल के आंख का जो नीचे वाला एरिया है उसके ऊपर आपने लगा देना है, dark circles वाले एरिया पे, रात के टाइम, और हल्का सा बिल्कुल मसाज करके आपने सो जाना है। ये बहुत इफेक्टिव रेमेडी है। इससे dark circles जो हैं वो कुछ दिनों में ही आपको वाज़ेह फ़र्क नज़र आएगा कि बहुत कम हो गया। इसके अलावा जो है वो आप almond oil यानी कि बादाम का तेल, ये भी बहुत अच्छी रेमेडी है। इसको भी आप रात को सोने से पहले अपनी आंखों के नीचे यानी कि dark circles के एरिया पे लगा लीजिए, हल्का हाथ से बिल्कुल मसाज करके, बिल्कुल थोड़ा सा कुछ सेकंड्स का। उसके बाद आप सो जाएं। ये भी dark circles के लिए बहुत अच्छी है। और सुबह उठ के जैसे आप नॉर्मल पानी से अपना फेस वॉश करते हैं, इससे भी बहुत फ़र्क होगा, dark circles ख़त्म हो जाएंगे। इसके अलावा आप इसी में लेमन जूस के कुछ 1 या 2 ड्रॉप्स डाल के वो भी यूज़ कर सकते हैं, उससे भी आपके dark circles में बहुत फ़र्क पड़ेगा। पर वो आपको रात को लगा के नहीं सोना, वो आपको कुछ देर के लिए लगाना है, जैसे 5 या 10 मिनट दिन के टाइम में। उसके बाद आप फेस वॉश कर लीजिए, उससे भी बहुत फ़र्क पड़ेगा। इसके अलावा जो हम चाय पीते हैं, ग्रीन टी पीते हैं, और ग्रीन टी को हम टी बैग यूज़ कर लेते हैं। उस टी बैग को आपने लेना है, यूज़ टी बैग को, उसको आपने स्क्वीज़ कर लेना है और फ्रीज़र में रख देना है। और जब वो ठंडा हो जाएगा बिल्कुल, उसके बाद आपने दोनों टी बैग्स लेके अपनी आंखों के ऊपर रखने हैं 5 मिनट तक। ये भी बहुत अच्छी रेमेडी है dark circles के लिए। इसके अलावा आपने ये एक बहुत आसान रेमेडी है, दो स्पून्स लेने हैं आपने और इन दोनों स्पून्स को आपने फ्रीज़र में रख देना है 10 to 15 minutes के लिए। उसके बाद आपने इसको निकालना है और जो इसका ये वाला एरिया है ये आपने इस तरह से अपनी आंखों के ऊपर रखना है कुछ देर के लिए जब बहुत ठंडा होगा। और वो करने के बाद भी आपने इससे आपकी पफिनेस और जो हल्की हल्की स्वेलिंग हुई होती है थकावट से भी और dark circles के लिए भी ये बहुत अच्छा है। इसके अलावा आपने मॉइस्चराइज़र वो लगाया करना है, यहाँ पे बिल्कुल ड्राई नहीं रहना चाहिए ये एरिया। और अगर आप सनब्लॉक भी यूज़ करते हैं तो भी वो आप आंखों के नीचे वाला जो एरिया है उस पर भी, और साथ में आपको ये भी बता दूं कि सनब्लॉक को होंठों पे भी लगाते हैं, वो भी बहुत अच्छा है। इसके अलावा आपने पानी बहुत ज़्यादा पीना है और अपनी नींद जो है वो पूरी करनी है, क्योंकि नींद पूरी करने से ही ये जो dark circles हैं वो आपके ख़त्म होते हैं। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो और मज़ीद ऐसी वीडियोस देखना चाहते हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।